Hey guys, this is Pawan and you're watching Study Skill Success. Guys, कल ही HRD Minister का बयान आया था कि आगे के जो examination है वो situation के basis पर करवाए जाएंगे. अगर situation सही रहती है, करोना वाइरस पर काबू पा लिया जाता है तो आपके नीट और जही जैसे बड़े examinations को कंड़क्ट करवा लिया जाएगा selected dates पर. अगर करोना वाइरस की current situation पर काबू नहीं पाय जाता है तो जो exams है वो आगे के लिए भी postpone किये जा सकते हैं. तो lockdown 5.0 को लेकर एक बड़ा बयान आया है हमारे देश के माननी परदान मंतरी शिरिमान नरेंदर मोदी जी दवारा उनका क्या कहना है lockdown 5.0 के दवर ये अगर lockdown 5.0 लागू होता है तो इसका effect need और जही जैसे examination पर किस परकार होने वाला है किस परकार ये need के examination को effect करने वाला ह उसके बारे में चर्चा करेंगे और साथी साथ बात करेंगे lockdown 5.0 के बारे में काफी important होने वाली है ये वीडियो तो वीडियो को अन तक जरूर देखी का चैनल पर नहीं हो चैनल को subscribe करके मैं like and share जरूर करिएगा चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहले द क्या मंत्री है और मिनिस्ट्र है उनकी और प्रदान मंत्री निरेंदर मोदी जी की उनके PM आवास पर एक मेटिंग हुई है जिस पर सीधे इसको लेकर discussion हुआ है कि 5.0 कैसा होगा इसको लेकर discussion नहीं हुआ है कि lockdown 5.0 होगा या फिर नहीं होगा इसका मतलब क्या निकलता है कि 5.0 कैसा होगा मतलब 5.0 lockdown होना त्या है ठीक है lockdown 5.0 जो होना त्या है और अगर lockdown 5.0 होता है तो वो महमली से बात है 15-20 दिन का minimum किया जाएगा और 15-20 दिन minimum किया जाता है तो लगबख जून मीट तक ये आपका lockdown है किया जाएगा क्योंकि 31 माई तक तो यह lockdown 4.0 ही रहने वाला है जो लोगडाउन 4.0 वो 31 माई को समाप्त हो जाएगा और 1 जून से जो 5.0 लोगडाउन है वो शुरू कर दिया जाएगा और वो 15 से 20 दिन तक रखा जाएगा जो इसका सीधा का सीधा इफेक्ट जो वो स्टूडेंस पर पढ़ने वाला है उनकी परिप्रेशन पर पढ़ने कर पते कोई कुछ भी स्टूड़ेंस है जो इसे स्टूडेंस वी हैं ग्रीन जोन में है उनके लिए भी ठूड़ा स्टड़ी करना थोड़ा घुमना फिर बिया समयरे पिछली बार भी जो वो नीट के examination को 2018 में भी बाद में करवाया गया था फैनी तुफान के कारण इस बार भी ऐसी situation बनी हुई है ठीक है गाइस तो मुझे नहीं लगता कि नीट चैसे examination को अब इस situation में कंड़क्ट करवाना सही होगा बाकि डेट निकाले गई है जो डेट निकालेगी है उनमें काफ़ी टाइम है लगबग टू मन्स का टाइम अभी तक बाकि है क्योंकि जीवन आपके पूरा पड़ा है जुलाई के आपके लास्ट में जाके नीट क एक्जाम है लेकिन उससे पहले जैई का भी एक्जाम है तो जैई नीट से अलावा जैई के बारे में भी सोचना होगा गवर्मेंट को ठीक है जुलाई मिर तक आपका lockdown रहेगा उसके बाद भी situation एकदम ठीक होने वाली नहीं है ऐसा नहीं है कि जुलाई में जो lockdown खतम होगा मान लीजिए पंदरा जुलाई को जैसे जून को पंदरा जून को जैसे lockdown खतम होता है तो एकदम से situation करेक्ट हो जाएगा जाएगा यह थोड़ी राइट थिंकिंग नहीं होगी मेरे हिसाब से ठीक है गाइस तो आपका इस पर क्या कहना है कि आपकी opinions करके जरूर बदाएग लोटवाटरण 5.0 का एलान हो शुका है और देखने वाली बात यह कि लोगड़ण 5.0 में क्या-к्या जएक शूट दी जाएगी क्योंकि 4.0 में कुछ खूट दी जाएगी औरEu हले कि शूरत भरते जाएगी उसके आवारे में देखने वाली बात होगी और कब तक रहता है वही भी देखने वाली बात होगी इसकी अलाइन सब्सक्राइब कर दिया जाएगा और आपके जो भी अगर कदर कुल कोश्टन्स है और मेरे साथ डिसक्रेशिन करना चाहते हैं पर्सनली इस्टाग्राम पर आप में फॉलो कर सकते हैं नीचे डिस्क करिएगा चैनल पर नहीं है और चैनल को सब्सक्राइब करके वे लाकिन को प्रेस कर लीजेगा ताकि ऐसी ही इंप्रोटन्ट वीडियो सागे भी इस चैनल पर आप सभी को मिल सकें मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड़ लाग एंड हवे नाइस टेग